Very very welcome to all साथियों, Exam Fighter No 1 पे आप सभी का हार्दिक स्वागत है। गेस्ट फैकल्टी की रिक्रूटमेंट आई है, ये आपका एडवर्टीजमेंट है। Applications are invited from the qualified persons as per UGC qualifications laid down under regulation 2018, यानी रेगुलेशन 2018 के तहत यहाँ पर भर्ती होगी। इसके तहत जो कि मिनिमम एलिजिबिलिटी होनी चाहिए वो आपके पास होनी चाहिए, जो कि रेगुलेशन 18 कहता है। और यहाँ पर जो है सेल्फ फाइनेंसिंग स्कीम SFS के माध्यम से ये नियुक्तियाँ होगी। और यहाँ पर आर्ट्स की भी वैकेंसी है, एजुकेशन की भी है, सोशल साइंस की भी है, साइंस की भी है, कॉमर्स और मैनेजमेंट की भी भर्ती है। इसके अलावा स्टडीज एंड लॉ की भी भर्ती है। और ये सेशन 2024-25 के लिए गेस्ट फैकल्टी यानी Contractual Basis पे ये भर्ती हो रही है। और आपको आवेदन ऑफलाइन करना, जो लास्ट डेट आपका है 15 जुलाई 2024, 15 जुलाई 2024 तक आपको, अ, आवेदन वहाँ भेज देना है, पहुँच जाना चाहिए। और ये भर्ती कहाँ से है इसको हम लोग देख लेते हैं। ये भर्ती आई आपका जय नारायण, जय नारायण व्यास यूनिवर्सिटी जोधपुर, जय नारायण व्यास यूनिवर्सिटी जोधपुर से ये भर्ती आई है। अ, गेस्ट फैकल्टी असिस्टेंट प्रोफेसर की ओर बहुत सारे सब्जेक्ट्स में है। सब्जेक्ट्स की लिस्ट अगर देखेंगे तो काफ़ी लंबी चौड़ी लिस्ट है। ये आप देखिए सब्जेक्ट्स हैं, है ना। ये आपका इकोनॉमिक्स है, स्टार्टिंग में इकोनॉमिक्स, फिर आपका English, fine arts and painting, geography, Hindi, history, journalism and mass communication, music, physical education, yoga, ऐसे ही बहुत सारे 35 सब्जेक्ट्स की यहाँ पर सूची है और सभी से भर्ती निकली है। और आपका जो कह सकते हैं कि एप्लीकेशन जो देना है ना, सबमिट करना है, वो ऑफलाइन मोड में करना है। और कहाँ करना, अलग-अलग डिपार्टमेंट का अलग-अलग जगह दिया गया है। जैसे इकोनॉमिक्स, इकोनॉमिक्स का आपका भेजना है the head department of economics भेज देना है। यूनिवर्सिटी का जो एड्रेस है उस एड्रेस को आप ले लें, नेट पे भी कहीं भी आपको एड्रेस मिल जाएगा। उस एड्रेस को लेके ऊपर लिख दें आप the head department of economics. English में द हेड डिपार्टमेंट इंग्लिश, यानी जिस डिपार्टमेंट का आप फॉर्म भरेंगे, जिस सब्जेक्ट का, उसके हेड के पास आपका फॉर्म जाना चाहिए। यूनिवर्सिटी का एड्रेस आपको मिल जाएगा। यूनिवर्सिटी के एड्रेस के बाद आप यहाँ पर इसको संबंधित डिपार्टमेंट को, अ, नाम, डिपार्टमेंट का नाम ऊपर में दे दें, आपका आवेदन चला जाएगा। और ये देखिए टोटल आपका थर्टी फाइव, थर्टी सिक्स में आपका बोर्ड ऑफ स्पोर्ट्स है, तो टोटल 35 सब्जेक्ट्स हैं। और देखा जाए तो यहाँ पर जो आपका सिलेक्शन होगा रेगुलेशन 18 के तहत होगा, जिसके तहत आपके लिए मिनिमम योग्यता क्या होनी चाहिए। यहाँ पर देखिए ए नंबर में क्या दिया हुआ है कि मास्टर्स में 55% मार्क्स होना चाहिए और आपको रिलैक्सेशन दिया जाएगा अगर आप राजस्थान के हैं तो ही, है ना। राजस्थान के बाहर वाले को कोई यहाँ पर 55% से रिलैक्सेशन नहीं मिलेगा, उसका 55% मार्क्स चाहिए ही। इसके बाद अगर आपके पास पीजी में 55% मार्क्स हैं, इसके बाद आपके पास नेट क्वालिफाई होना चाहिए, नेट जेआरएफ क्वालिफाई होना चाहिए। अगर स्लेट या सेट अगर है राजस्थान का तो वो भी आपका चलेगा। और पीएचडी अगर आपका है 2009 या 2016 के रेगुलेशन के अकॉर्डिंग, तो फिर आपके लिए नेट की अनिवार्यता नहीं है, नेट आपके लिए मैंडेटरी नहीं रह जाएगा अगर आपके पास पीएचडी है तो।
और चलिए आगे देखते हैं, और भी विशेष कुछ बातें हैं तो उनको देख लेते हैं हम लोग। अलग अलग सब्जेक्ट्स जैसे म्यूजिक हो गया, कुछ अलग अलग स्पेशल कैटेगरी है, उनके लिए कुछ स्पेशल योग्यता यहाँ पे दिखाया गया है कि उनके लिए कुछ स्पेशल जो एक्स्ट्रा एलिजिबिलिटी चाहिए उनके लिए यहाँ पे डिमांड किया गया है। तो ये देखिए असिस्टेंट लाइब्रेरियन का भी पोस्ट है, तो असिस्टेंट लाइब्रेरियन के बारे में यहाँ बताया गया है। हम लोग ज़्यादा असिस्टेंट प्रोफेसर की वैकेंसी को कवर करेंगे। और जनरल नोट में यहाँ पे क्या दिया है, relaxation of five percent shall be allowed. यहाँ पे कहा गया है फाइव परसेंट का आपको रिलैक्सेशन दिया जाएगा, लेकिन किसको, जो कि राजस्थान के हैं, जिनका डोमिसाइल राजस्थान का है और वहाँ कैटेगरी में से बिलोंग कर, चाहे एस टी हो, एस सी हो, ओ बी सी हो, उनको ही दिया जाएगा, ठीक है। और सिलेक्शन का जो प्रोसेस है आपका रेगुलेशन अठारह के तहत होना है। और ये आपका रेगुलेशन अठारह है, आप जान ही रहे हैं, इसके बारे में हम लोग बहुत बार डिस्कस कर चुके हैं कि ग्रेजुएशन का परसेंटेज देखा जाएगा, एट्टी परसेंट एबव है तो आपको पंद्रह नंबर दिए जाएंगे, और सिक्सटी टू एट्टी के बीच में तो थर्टी नंबर दिए जाएंगे, फिफ्टी फाइव टू सिक्सटी के बीच है तो टेन नंबर दिए जाएंगे, और forty five to less than fifty five है तो आपको फाइव पॉइंट्स यहाँ पे दिए जाएंगे। पोस्ट ग्रेजुएशन का भी ऐसे यहाँ पे दिया गया है, एम फिल का, पी एच डी का, पी एच डी को तीस नंबर दिया जा रहा है, नेट विद ग्यारह पे तो सेवन नंबर है, सिंपल नेट का फाइव नंबर है, स्लेट जो आपका राजस्थान का है तो उसको तीन नंबर दिया जाएगा। रिसर्च पब्लिकेशन में दस नंबर है, टीचिंग एक्सपीरियंस में भी दस नंबर है, और यहाँ पर अवार्ड वगैरह है आपका इंटरनेशनल लेवल का तो तीन नंबर है, स्टेट लेवल का है तो टू नंबर है। इसी क्राइटेरिया के तहत आपका शॉर्ट लिस्टिंग किया जाएगा, फिर आपका इंटरव्यू होगा और देन आपका सिलेक्शन होगा। तो ये हंड्रेड नंबर में ए पी आई जिनका अच्छा बन रहा है, विशेषकर आप सेवेंटी प्लस अगर आपका ए पी आई बन रहा है तो आप ज़रूर अप्लाई करें। तो सेवेंटी प्लस कम से कम मैंने कहा, और जितने हो सकते हैं उतने अच्छी बात है, आपके सिलेक्शन के चांस ज़्यादा बढ़ेंगे। ये आपका एप्लीकेशन फॉर्म है ना, ये आपका एप्लीकेशन फॉर्म है, इसी एप्लीकेशन फॉर्म को आपको प्रिंट आउट लेना है, इसी को भर के आपका जैसे कि सबमिटेड जो मैंने पहले ही दिखा दिया किस डिपार्टमेंट में देना है, उस डिपार्टमेंट के नाम से आप उसे यहाँ पर भेज दें। छोटा मोटा ही फॉर्म है, ज़्यादा लंबा लेंदी फॉर्म नहीं है। एप्लीकेशन फॉर्म देखिए यहाँ से शुरू है, आपका एक पेज हो गया ये, और ये दूसरा पेज में ही ख़त्म हो गया, छोटा सा फॉर्म है। तो आप इसे आवेदन ज़रूर करें। कहीं फ़ीस वगैरह का भी बात यहाँ पर नहीं है ना, कोई फ़ीस भी आपसे नहीं लिया जा रहा है, तो आप आवेदन करें। अगर आप अभी तक कहीं इंगेज नहीं है तो ये आपके लिए इंगेज होने का मौका मिलेगा एक्सपीरियंस में, बाद में आपको काम आएगा जब परमानेंट की वैकेंसी आएगी, या तो फिर कहीं अगर और अच्छी भर्ती आएगी तो वहाँ आपका एक्सपीरियंस काउंट हो जाएगा। और यहाँ पर कोई एप्लीकेशन फ़ी भी नहीं रखा गया है, तो आपको ज़रूर आवेदन करना चाहिए और अपने एक्सपीरियंस को बढ़ाने का प्रयास करना चाहिए। तो ये था साथियों आप सभी के लिए important updates. Thank you, thank you very very much for watching this video, connecting with Exam Fighter No 1। साथियों ये चैनल आप जानते हैं कि हायर एजुकेशन को समर्पित चैनल है, हायर एजुकेशन के लिए डेडिकेट चैनल है। यहाँ पे यूजीसी नेट की जानकारी, सेट की जानकारी, पीएचडी की जानकारी, इसके अलावा असिस्टेंट प्रोफेसर की वैकेंसी निकलती है उसकी जानकारी, चाहे वो ऑल ओवर इंडिया कहीं से निकले। इसके अलावा असिस्टेंट प्रोफेसर एग्जाम्स की प्रिपरेशन, इन सभी के लिए आप हमारे साथ जुड़ सकते हैं और बिल्कुल फ्री में सारी सुविधाओं का आप लाभ ले सकते हैं। और हमारे साथ जुड़ने के लिए साथ में आपको करना क्या है, चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करके ऑल बटन को क्लिक कर लें ताकि फर्दर जो भी अपडेट्स है इसकी सूचना आपको सबसे पहले मिल सके। Thank you, thank you very very much for watching this video and connecting with Exam Fighter No 1.